जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Exam India War में। फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं हिस्ट्री और हिस्ट्री में पढ़ रहे थे वैदिक सभ्यता, जिसमें मैंने कल आपको बताया था कि वैदिक सभ्यता को जानने के आपके स्रोत क्या हैं। तो हमने कल वेदों के बारे में पढ़ा था। चार वेद होते हैं, जिसमें मैंने आपको उनके जो उपनिषद हैं, पुराण, उपवेद, जो उनके ऋत्विज होते हैं, उनके बारे में अच्छी जानकारी देने का प्रयास किया था। आज बात करेंगे साथ ही उप, आपके जो उपनिषद हैं, वेदांग हैं, ये क्या है और इनकी रचना क्यों की गई और इनसे इम्पोर्टेंट टॉपिक। तो सबसे पहले आज आता है आपका उपनिषद। क्या चीज साथी? उपनिषद। उपनिषद जो है आपके वेदों का ही पार्ट है। उपनिषद क्या है? आपके वेदों का ही पार्ट है या वेदों से ही संबंधित है। किससे संबंधित है? आपके वेदों से संबंधित हैं। और इनकी संख्या जो है वो 108 के करीब बताई जाती है। संख्या कितनी बताई जाती है? 108 बताई जाती है। संख्या की बात कर लें तो Upanishads ओं की संख्या जो है आपकी 108 है। अच्छा, और साथ ही जो है भारतीय दर्शन, जिसमें आपकी आत्मा से परमात्मा का मिलन, इन चीज़ों के बारे में जिसमें बताया गया है। भाई साहब, आपके दर्शन शास्त्र का जनक या पिता कहा जाता है। तो Upanishads ओं को भारतीय दर्शन, भारतीय दर्शन का जनक कहा जाता है, जनक कहा जाता है। तो उपनिषद वेदों से आपके संबंधित है। संख्या की बात करें तो 108 होती है। भारतीय दर्शन का जनक या फिर इन्हें पिता कहा जाता है। साथ ही आपको पता होगा कि एक बहुत ही प्रसिद्ध संत हुए आचार्य शंकराचार्य, उन्होंने 11 Upanishads ओं पर अपनी भाष्य लिखी है, यानी टिप्पणी लिखी है। तो लिख लीजिए, शंकराचार्य ने, शंकराचार्य ने ग्यारह उपनिषदों पर उपनिषदों पर भाष्य लिखा है, भाष्य लिखा है। अब साथ ही यहां से क्वेश्चन कैसे पूछेगा, पूछ लेगा कि उपनिषदों की संख्या कितनी है, तो आप बोलेंगे 108 या 108। भारतीय दर्शन शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? आपके उपनिषदों को कहा जाता है। शंकराचार्य ने कितने उपनिषदों पर भाष्य की रचना की है? तो आप बता देंगे कि भैया ग्यारह पर की है। तो अब इसको करते हैं साफ, और इसी अभी उपनिषद से ही महत्वपूर्ण जो कि सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है आपका कि आपका राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो ये आपके एक उपनिषद में ही है जिसे मुंडकोपनिषद कहा जाता है। तो लिख लीजिए सत्यमेव जयते, क्या चीज? सत्यमेव जयते। जब कोई मूवी देखते हैं और वहां पर क्या होता है, किसी ट्रायल चल रहा होता है किसी कोर्ट का ना, तो वहां पर लिखा रहता है सत्यमेव जयते, या फिर कोई बड़ा अधिकारी होता है वहां पर लिखा रहता है सत्यमेव जयते। आ, जो न्यायालय होता है वहां पर तराजू पकड़े हुए, आंख में पट्टी बांधे हुए वो जो खड़ा होता है स्टैचू, वहां पर सत्यमेव जयते लिखा रहता है। तो यही वाला सत्यमेव जयते है, सत्यमेव जयते जो आपका भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य है कहाँ से लिया गया है? तो आपके मुंडकोपनिषद से, मुंडकोपनिषद से से लिया गया है, जो कि आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पूछेगा कि मुंडको सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया, तो आप बता देंगे कि भाई साहब आपका मुंडकोपनिषद से लिया गया है। इसके अलावा इन्हें वेदांत भी कहा जाता है, इन्हें वेदांत भी कहा जाता है, उपनिषदों को वेदांत भी कहा जाता है। तो ये आपके उपनिषद से, और उपनिषद का जो शाब्दिक अर्थ होता है आपका किसी के पास बैठना होता है। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ जो है, अगर हम उपनिषद को देखें तो इसका आपका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? इसका शाब्दिक अर्थ होता है, शाब्दिक अर्थ होता है किसी के समीप बैठना, किसी के समीप बैठना।
ये हो जाते हैं आपके उपनिषद। और जिसमें से आपका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है, तो आपके मुंडको उपनिषद से लिया गया है। अब बात करते हैं किनकी साथी, तो आपके आरण्यक की। आरण्यक भी एक प्रकार के ग्रंथ हैं जिनकी रचना आपके उत्तर वैदिक काल में की गई। किसमें की गई? उत्तर वैदिक काल में की गई। तो चलिए आरण्यक देख लेते हैं। आरण्यक, आपने आरण्य शब्द सुना होगा, कौन सा? आरण्य। आरण्य, आरण्य आपके वन का पर्यायवाची है। इन्हें आरण्यक क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनकी जो रचना हुई है वो वनों में हुई है और वनों में पढ़ाए जाने के कारण हुई है। आपको पता होगा कि प्राचीन टाइम में आपके क्या होते थे? गुरुकुल। पुराने समय में क्या होते थे? अपने गुरुकुल होते थे। और गुरुकुल कहाँ होते थे? आपके जंगलों पर। तो इन्हीं वनों में इनको पढ़ाया जाता था। आरण्यकों को वनों में पढ़ाए जाने के कारण इनका नाम आरण्यक रखा गया है। तो चलिए डाल लीजिए हेडिंग आरण्यक। क्या हेडिंग पढ़नी है? आरण्यक। आरण्यक वनों में पढ़ाए जाने के कारण या रचे जाने के कारण, वनों में रचे यानी इनकी रचना वनों में हुई है, रचे जाने और इनको वनों में ही पढ़ाया जाता था। वनों में पढ़ाए जाने के कारण, पढ़ाए जाने के कारण इन्हें क्या कहते हैं? आरण्यक। आरण्यक कहते हैं भाई साहब। इनकी जो संख्या है वो सात मानी जाती है। आरण्यक कितने हैं? संख्या में इनकी सात है, जिसमें से आपके प्रमुख आरण्यक हो जाते हैं ऐतरे, तैतरे, ऐतरे, तैतरे, मध्य दिन, बृहदारण्य, बृहदारण्य, ऐतरे, तैतरे, मध्य दिन, बृहदारण्य, शंखायन, तलवकार, शंखायन, तलवकार, संख्यायन हो गया आपका, तलवकार हो गया, एक और बचता है उसका नाम हो जाता है मैत्रायणी, मैत्रायणी। तो ये नाम ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस पूछेगा कि निम्न में से किन ग्रंथों की रचना वनों में की गई थी, तो आपकी आरण्यक संख्या पूछ सकता है। आपकी टोटल संख्या सात है, मैंने यहाँ पर डिटेल में लिख दिया है। ऐतरे, तैतरे, मध्य दिन, बृहदारण्य, संख्यायन, तलवकार और मैत्रायणी। अब साथ ही आ जाते हैं आपके वेदांग। भाई साहब वेद बन गए, उपनिषद बन गए, अब आपके वेद किस में है? संस्कृत में है। और भाई साहब संस्कृत एक हाई लैंग्वेज है, पढ़ने में भाई साहब जबान जो है अंग्रेजी का तीन बन जाए, हैं, नॉर्मल सा अक्षर तो बोला ना जाए संस्कृत का। अब हम जैसे लोग पढ़ेंगे तो भाई साहब आधा तो खा ही जाएंगे संस्कृत को, पता चला शुरू का बोल दिया, लास्ट का बोल दिया, बीच का कहाँ गया पता ही नहीं। तो वेदांगों की रचना इसलिए की गई कि भाई साहब जो आपके वेद हैं उनका शुद्ध उच्चारण किया जा सके, उनके अर्थ निकालने में, क्योंकि ऋषि मुनियों ने तो कर दिया आपके वेदों की रचना, अब आगे आने वाले टाइम में जो उनकी पीढ़ियां हैं उनको पढ़ने में समझने में प्रॉब्लम्स ना हो, इसके लिए उन्होंने किसकी रचना की? आपके वेदांग की रचना की। तो हेडिंग डाल लेते हैं आपका वेदांग। वेद जो है साथी, इनमें कहा जाता है ये ज्ञान के स्रोत हैं, पर जो ब्राह्मण वर्ग था आपका वो इस पर अपना आधिपत्य समझता था। वो लोग सोचते थे कि ये हमें बिल्कुल समझ लीजिए कि उनका ये सब हो गया है। और भाई साहब वरना अगर वेद सभी लोगों को पढ़ने को मिलता होता उस टाइम से, तो आज भी वेदों की मान्यता होती, और वेदों में जो ज्ञान है भाई साहब उसकी बात ही दूसरी है आपकी। तो डाल दीजिए हेडिंग वेदांग। क्या चीज? वेदांग। तो वेदांग क्या है? वेदों के उच्चारण और मतलब कि उनका अच्छे से उच्चारण किया जा सके, गलत ना पढ़ा जाए, और उनके अर्थ निकालने में हेल्प करते हैं। सीधी सी सिंपल सी आपकी परिभाषा है। क्या है? वेदों के उच्चारण व अर्थ निकालने में निकालने में हेल्प करते हैं, यानी आपका सहयोग करते हैं। आपके वेदांगों की संख्या की बात करें तो इनकी संख्या टोटल छह हो जाती है। वेदांग कितने हैं संख्या में? तो साथ ही इनकी संख्या छह हो जाती है। तो मैंने आपको बताया वेदांग क्या है, वेदों के उच्चारण व अर्थ निकालने में मदद करते हैं आपके। इनकी संख्या आपकी छह हो जाती है। सबसे पहले आ जाता है आपका शिक्षा।
क्या चीज? पहला जो Vedanga है उसका नाम है शिक्षा। अब शिक्षा क्या है? तो शिक्षा क्यों दी जाती है? क्योंकि भाई साहब आप अच्छे से चीजों को बोल सकें, तो वेदों को अच्छे से उच्चारण कर सकें, उसके लिए क्या बनाया गया? शिक्षा। यानी ये आपका ध्वनि शास्त्र, उच्चारण में आपकी क्या निकलती है? ध्वनि। तो ध्वनि शास्त्र या फिर आप बोल सकते हैं शुद्ध उच्चारण हेतु, शुद्ध उच्चारण हेतु किसकी रचना की गई? आपके शिक्षा Vedanga की रचना की गई। अगला आ जाता है अपना कल्प। दूसरा कौन सा आ जाता है? कल्प। ये आपका कर्मकांडी विज्ञान वो ग्रंथ है, कर्मकांडी, कर्मकांडी ग्रंथ। वेदांत वो कल्प क्या है आपका? कर्मकांडी ग्रंथ है। अब कर्मकांडी का मतलब क्या है भाई साहब? अब जैसे कि किसी की शादी करनी है तो अपने हिंदू धर्म में क्या होता है कि कई सारे रीति रिवाज स्टेप्स होते हैं, हर चीज़ का एक नियम विधि होती है। तो कर्मों को करने की विधि आपकी किसमें दी गई है? आपके कल्प में दी गई है। अगला आ जाता है आपका व्याकरण। तीसरा कौन सा आ जाता है आपका? व्याकरण। तो व्याकरण में क्या होता है आपका? तो व्याकरण में साथ ही अपना होता है जो आपकी नाम है, धातुएं हैं, उपसर्ग, प्रत्यय, इनको कैसे लगाना है। जैसे कि अपना उपसर्ग जो होता है आगे की ओर लगता है, प्रत्यय आपका पीछे की ओर लगता है। तो उपसर्ग, प्रत्यय, धातु, धातु नाम, जैसे कि आपकी पढ़, पढ़ क्या है? एक धातु है। अब इससे कई सारे शब्द बन सकते हैं। आपका पढ़ना हो गया, ना प्रत्यय जोड़कर पढ़वाना हो गया, पढ़वाना हो गया, पढ़ना, पढ़वाना, ये सब पठ दास से बन जाएंगे आपके। तो इसी प्रकार क्या इसमें है आपकी धातु, आपके प्रत्यय, आपका उपसर्ग, इन सब के बारे में किसमें बताया गया? आपके व्याकरण ग्रंथ में बताया गया है, जो कि आपका व्याकरण Vedanga कहा जाएगा। तो शिक्षा आपका ध्वनि शास्त्र है, कल्प आपका कर्मकांडी ग्रंथ है, व्याकरण आपका धातु, प्रत्यय, उपसर्ग, इन सब के बारे में बताता है। अभी तीन और होंगे ना, छह टोटल। शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्ति, ज्योतिष, और एक और है ज्योतिष में आपका ज्योतिष शास्त्र के बारे में बताया गया। जो ज्योतिषी लोग आते हैं ना, हाथ देखते हैं, बता देते हैं भाई साहब आपकी जिंदगी में ये होने वाला है, भाई साहब हम डर के बिल्कुल वो हो जाते हैं। निरुक्ति, निरुक्त। चौथा क्या आ जाता है अपना? निरुक्त। इसमें आपके शब्द शब्द नए शब्द बनाने के लिए बताया गया है। जैसे कि मार्केट में नए नए शब्द आते हैं, जैसे आपका कोरोना आ गया तो कोविड 19 आ गया, तो ये सब क्या है, किसी ने तो इनको बनाया होगा। तो यहाँ पर नए शब्द की व्युत्पत्ति के बारे में सिद्धांत बताया गया है। नए शब्द व्युत्पत्ति के बारे में बताया गया है। मतलब ये जो आपका निरुक्त वेदांग है, इसमें बताया गया है कि किस प्रकार आप नए शब्दों को बना सकते हैं। जैसे कि आपका रोबोट, रोबोट ले लेते हैं, तो भाई साहब जब तक रोबोट नहीं आया, जब तक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाली चीज़ें नहीं आई, तब तक ये शब्द था क्या? बिल्कुल नहीं था। जब ऐसी चीज़ें आई तो मार्केट में रोबोट नया शब्द आया। तो उसी प्रकार आपके नए शब्द व्युत्पत्ति के बारे में या नए शब्द बनाए, व्युत्पत्ति का मतलब होता है नए शब्द बनाने के बारे में आपका कौन सा, तो निरुक्ति। और निरुक्ति की जो रचना की है आपके यास्क मुनि ने की है। किसने की है? आपकी निरुक्ति की जो रचना की है साथी, वो यास्क ने की है। तो यास्क, यास्क मुनि द्वारा रचित। पांचवा आ जाता है अपना ज्योतिष। ज्योतिष, ज्योतिष, ज्योतिष क्या है अपना? ज्योतिष अपना है नक्षत्र विज्ञान। नक्षत्र विज्ञान। अब इसका मतलब क्या है? तो भाई साहब गांव में कई सारे ज्योतिषी शास्त्र या हर जगह पर होते हैं, अब तो कम होने लगे हैं। तो वो कहते हैं भाई साहब आप अपना हाथ दिखाइए। अब भाई साहब हम ऐसे कह के दे देते हैं। अब वो आपको बताने लगेंगे कि ये ऐसा है, आपके जीवन में आगे ऐसा होने वाला है, ये होगा वो होगा। और भाई साहब अगर अच्छा अच्छा बताया तो ठीक है, कुछ गलत बोल दिया ना तो फिर मतलब अंदर कुछ ऐसा बैठ जाता है। वैसे ऐसी चीज़ों को मानना नहीं चाहिए, क्योंकि जो होना है होगा, देख लेंगे। तो आपका ज्योतिषी किससे संबंधित है? आपके नक्षत्र विज्ञान से, यानी आपके भविष्य के बारे में बताने वाली चीज़ों के बारे में क्या है आपका ज्योतिषी आ जाता है। और लास्ट बचता है आपका छंद। कौन सा <clears throat> छंद बचता है, जो कि अपना छंद किससे रिलेटेड है? तो छंद अपना हो जाता है साथी माप सिद्धांत। आपका जो मापने तौलने की चीजों से रिलेटेड है, आपका माप सिद्धांत से आपका छंद हो जाता है।
तो आपका माप सिद्धांत। तो आप देख सकते हैं कि जो वैदिक काल है उसमें हर चीज के बारे में अलग-अलग ग्रंथि बना दिया गया है। तो आप सोच सकते हैं कितना ज़्यादा उन्होंने सोच समझकर चीज़ों को लिया होगा। पर भाई साहब सिर्फ एक वर्ण की वजह से, जो कि आपका ब्राह्मण वर-, वर्ण, वर्ग होता है, उन्होंने कहा भाई साहब ये सब हमारा है, हमारे पूर्वजों ने लिखा है तो हमारा है, हम किसी को पढ़ने नहीं देंगे। और धीरे धीरे ये सब चीज़ें विलुप्त हो गई। और आज भी कहा जाता है जो आपके विदेश हैं वहाँ पर आपके वेद, Vedanga, उपनिषद, पुराण, इन सब की बहुत अच्छे से खोजबीन जारी है, वो लोग पढ़ाते हैं उनको। तो ये हो जाते हैं आपके क्या चीज़, ग्रंथ। तो फ्रेंड्स आपको ये बातें बहुत बढ़िया समझ में आई होंगी, आशा करते हैं। अब बात करते हैं साथ ही आर्यों के जीवन के बारे में। तो सबसे पहले आर्यों के राजनीतिक जीवन के बारे में चर्चा करेंगे। किसके बारे में? राजनीतिक जीवन के बारे में। तो हेडिंग डाल लीजिए, आर्यों का राजनीतिक जीवन, आर्यों का राजनीतिक जीवन। तो समाज की सबसे छोटी इकाई जो थी वो परिवार थी, और सबसे बड़ी जो इकाई थी आपकी, देखिए अपने यहाँ पर क्या होता है, सबसे छोटा परिवार होता है, घर होता है, उसमें परिवार में आपका पति पत्नी, उनके बच्चे, माता पिता, दादा दादी। फिर कई सारे परिवार मिले तो एक मोहल्ला बनता है, फिर कई सारे मोहल्ले मिलते हैं तो भाई साहब एक गांव मिलता है। जब कई सारे गांव मिलते हैं तो एक शहर बन जाता है जिसे हम डिस्ट्रिक्ट बोलते हैं। जब डिस्ट्रिक्ट कई सारे मिल जाते हैं, Uttar Pradesh में 75 डिस्ट्रिक्ट मिले और भाई साहब एक राज्य बन गया। और जब भारत के 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश मिले तो एक देश बन गया, है कि नहीं? तो सबसे छोटा कहाँ से चला? आपके परिवार से चला और देश तक पहुंचे। उसी प्रकार आपके आर्यों के टाइम में जो था वो सबसे छोटा आपका कुल या परिवार था, कुल या परिवार। फिर जब कई सारे कुल मिल जाते थे तो आपका ग्राम बनता था, और जब कई सारे ग्राम मिल जाते थे तो आपका विश्व बनता था, और जब कई सारे विश्व मिल जाते थे तो भाई साहब आपका क्या बनता था? जन बनता था। क्या बनता था? जन या कबीला, <clears throat> जन या कबीला। तो सबसे छोटी इकाई कौन सी थी? परिवार सबसे छोटी इकाई थी, जबकि सबसे हाईएस्ट की बात करें तो आपका जन या कबीला होता था। और यहाँ का जो जन या कबीला का प्रमुख होता था उसे राजन कहा जाता था। क्या कहा जाता था? राजन कहा जाता था। जो आपका ऋग्वैदिक काल है, यहाँ पर जो जनता थी, आपके जो लोग थे, तो लिखिए ऋग्वैदिक काल में ऋग्वैदिक काल में जनता राजन को बलि दिया करती थी। अब बलि का मतलब ये नहीं कि भाई साहब किसी का सर काट दिया, बलि का मतलब आप बोल सकते हैं उपहार। जैसे कि मैं, आप राजा हैं और मैं प्रजा हूं, तो मैं आपको अपनी स्वेच्छा से, मेरे पास दस रुपए थे तो मैंने सोचा कि राजा साहब समाज की रक्षा करते हैं, चलिए दो रुपए आप ले लीजिए, स्वेच्छा से, दिल है तो भाई साहब दो, नए है तो नए दो। तो क्या करती थी जनता ऋग्वैदिक काल में? जनता राजन को बलि दिया करती थी। बलि का मतलब आपका रुपए, पैसा, अन्य जो हो सकता है, बलि दिया करती थी। फिर आगे जब उत्तर वैदिक काल आ जाता है तो उत्तर वैदिक काल में यही बलि अनिवार्य टैक्स बन जाती है। अब राजा बोलता है कैसे नहीं देंगे, कान के नीचे मारेंगे, कान फट जाएगा। तो क्या हो गया आपके उत्तर वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल में बलि अनिवार्य कर बन गया, अनिवार्य कर बन गया। तो ये बात आपको समझ में आई होगी। आर्यों का राजनीतिक जीवन, तो आर्यों का जो समाज था सबसे छोटा कुल या परिवार, फिर कई सारे परिवार मिले, आपका ग्राम, कई ग्राम मिले, विश्व बना, फिर जन कबीला बना। जन का जो प्रमुख था उसे राजन कहा जाता था। जो आपकी जनता थी ऋग्वैदिक काल में राजन को प्रेम भाव से बलि दिया करती थी, जिसमें आपका धन धान्य आता था। फिर उत्तर वैदिक काल आ गया, यहाँ पर सब चीजें बदल गई और भाई साहब अब राजा बोलने लगा कि तुमको कर देना है तो है। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा। इसके अलावा आपके ऋग्वैदिक काल में समाज में वर्ण व्यवस्था नहीं थी, यानी लोगों में ऊंच भेदभाव नहीं था। तो साथ ही सबसे पहले तो बात कर लें, हाँ, राजा का जो शासन था उसे चलाने के लिए तीन सभाएं थी आपकी। तीन मतलब रुक जाइए, सभा हो गई आपकी, समिति और विदर्भ, विदथ, विदथ थी, क्या थी? विदथ। तो ये तीन संस्थाएं थी जो राजा का समाज या राजा का शासन चलाने में हेल्प करती थी। आपकी विदथ क्या थी? तो विदथ आपकी बुजुर्गों की संस्था, बुजुर्गों बुजुर्गों की संस्था थी। आपकी जो सभा थी ये श्रेष्ठ लोग, श्रेष्ठ लोग जो समाज के भाई साहब थोड़ा धाकड़ लोग थे, बिल्कुल बाहुबली टाइप भाई साहब, ये उनकी सभा थी। और जो ये आपकी समिति थी ये जनसभा थी, जनसभा। और यही समिति क्या किया करती थी कि राजन का चुनाव किया करती थी भाई साहब। तब आपकी क्या थी, आपका जो राजतंत्र था वो नहीं था, लोकतंत्र था। और जनसभा क्या किया करती थी, जो अपने में से श्रेष्ठ अच्छा, जो समाज के लिए अच्छा सोचता था, बढ़िया सोचता था भाई साहब, जैसे कि गांव का प्रधान होता है भाई साहब। अब हम क्या करते हैं कि पूरा गांव मिलकर एक प्रधान को चुन लेते हैं और वही क्या करता है भाई साहब, पाँच साल तक सबका खून पीता है। फिर तो उसी प्रकार जनसभा क्या किया करती थी, राजा को चुनती थी और उसे हटाने हटा भी सकती थी, अगर वो अच्छा कार्य नहीं कर रहा तो उठे हटा भी सकती थी, जो कि आपके ऋग्वैदिक काल में होता था और उत्तर वैदिक काल में जाकर ये चीजें बिल्कुल बदल जाती हैं। इसके अलावा एक दशराज युद्ध का वर्णन होता है। क्या चीज? दशराज युद्ध। दशराज युद्ध के बारे में बता दूं मैं आपको, तो ऋग्वेद में दशराज युद्ध का वर्णन है, जिसमें कहा गया है, ये किसमें वर्णन है तो आपके ऋग्वेद में, ऋग्वेद में वर्णन है इसका। और इसमें कहा गया है कि भरत वंश के राजा सुदास ने दस राजाओं को हराया था। तो पूछ सकता है कि दशराज युद्ध में कौन था, तो भरत वंश के राजा सुदास ने दस राजाओं को हराया। तो हमने आर्यों का राजनीतिक जीवन भी कर लिया, सामाजिक और आर्थिक ये सब बचा है, धार्मिक जीवन, उसके बारे में अगली वीडियो में। क्लास आपको कैसी लगी कमेंट ज़रूर करिए। अपने परिवार Exam India War पर पहली बार आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अपना और अपनों का ख्याल रखें, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।